Hello guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम दो नवंबर तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारी daily current affairs PDF, weekly PDF, monthly PDF और हर महीने के banking and economic awareness PDF चाहते हैं तो Current Affairs Funda का वन ईयर मेंबरशिप प्लान आप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा। आपको बता दें, इस वन ईयर मेंबरशिप प्लान के तहत जितना भी हमारा PDF कंटेंट है वो हम आपको एक साल तक के लिए प्रोवाइड कराते हैं, जिसे आप डाउनलोड कर सकते हैं, प्रिंट आउट भी निकलवा सकते हैं। इसके लिए चाहे तो आप Current Affairs Funda ऐप को यूज़ कर सकते हैं या फिर अपने लैपटॉप या सिस्टम की मदद से वेब लॉगिन भी कर सकते हैं। कोई भी आपका एग्जाम हो, बैंकिंग, एसएससी, रेलवे या फिर स्टेट पीसीएस, जहाँ पर भी जनरल अवेयरनेस या Current Affairs पूछे जाते हैं, सभी एग्जाम्स के लिए हमारा PDF कंटेंट काफ़ी यूजफुल है। तो कोई भी अगर आपका डाउट है हमारे इस PDF कोर्स से संबंधित तो आप कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखिएगा। चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। हमेशा की तरह सबसे पहले आज का क्वेश्चन देख लेते हैं, इसका आंसर आपको अभी कमेंट बॉक्स में करना है। Which country is not a part of the Five Eyes alliance? कौन सा देश फाइव आईज गठबंधन का हिस्सा नहीं है? ऑप्शंस देखते हैं, जापान, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया या फिर न्यूजीलैंड। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, जल्दी से आंसर कर दीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। इसी तरह क्वेश्चन यदि आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो हमें टेलीग्राम पर ज्वाइन कर लीजिए, Current Affairs Funda नाम से हमारा टेलीग्राम चैनल है। Which two cities from India are among the 55 new cities which have joined the UNESCO Creative Cities Network UCCN? UNESCO Creative Cities Network UCCN में शामिल होने वाले पचपन नए शहरों में भारत के कौन से दो शहर शामिल हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है, ग्वालियर एंड कोझिकोड। देखिए महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इस तरह के थीम्स पर जो क्वेश्चन होते हैं वो पहले भी पूछे गए हैं एग्जाम्स में, जब वो भारत की कोई सिटी किसी लिस्ट में शामिल होती है। तो चलिए जानते हैं। देखिए UNESCO creative cities network U double C N, इसमें 55 न्यू सिटीज़ ऐड की गई हैं और उनमें भारत से भी दो सिटीज़ हैं, एक है ग्वालियर, दूसरी है कोझिकोड। तो ग्वालियर मध्य प्रदेश, इसको म्यूज़िक कैटेगरी के लिस्ट में ऐड किया गया है। वहीं केरल की जो कोझिकोड है इसको लिटरेचर कैटेगरी में ऐड किया गया है। आपको बता दें, अब इन 55 न्यू सिटीज़ को ऐड करने के बाद यूनेस्को क्रिएटिव सिटीज़ नेटवर्क में 350 सिटीज़ हो गई हैं। लगभग 100 से ज़्यादा कंट्रीज़ से ये सिटीज़ आती हैं, भारत भी इसमें शामिल है। और इसमें सात क्रिएटिव फील्ड्स हैं जिनके बेसिस पर ये सिटीज़ इंक्लूड की जाती हैं, जैसे crafts and folk art, design, film, gastronomy, literature, media arts and music.
आपको जाना चाहिए जो ये न्यूली डेसिग्नेटेड क्रिएटिव सिटीज़ हैं इनको इनवाइट किया गया है कि ये 2024 UNESCO creative cities network annual conference जो कि ब्रागा पोर्चुगल में होगी इसमें पार्टिसिपेट करेंगी। और थीम रहेगा इस समिट का bringing youth to the table for the next decade. Who flagged off Gujarat first heritage train? Gujarat की पहली हेरिटेज ट्रेन को किसने हरी झंडी दिखाई? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है नरेंद्र मोदी। देखिए प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने गुजरात की फर्स्ट हेरिटेज ट्रेन को हरी झंडी दिखाई है, रवाना किया है एकता नगर से अहमदाबाद के लिए। तो ये जो हेरिटेज ट्रेन है काफ़ी सारी सुविधाएं इसमें रहेंगी और ये टूरिस्ट को स्टैचू ऑफ यूनिटी तक लाने का कार्य करेंगी। स्टैचू ऑफ यूनिटी आप सभी जानते हैं सरदार वल्लभ भाई पटेल का मेमोरियल है। इसमें जो भी कोचेज़ हैं वो टीक वुड इंटीरियर्स हैं उनमें और डिज़ाइन किया गया है इनको integral coach factory Perambur Chennai में। अब ये लाइन मैंने इसलिए ऐड की स्टडी जीके के लिए। इंटीग्रल कोच फैक्ट्री कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कहाँ पर है, तो चेन्नई में है, पेरम्बूर। तो ये ट्रेन जो है अहमदाबाद से डिपार्ट होगी और एकता नगर पहुँचेगी। एकता नगर रेलवे स्टेशन है केवड़िया में, केवड़िया में ही एक्चुअली है स्टैचू ऑफ यूनिटी, ठीक है, सरदार सरोवर डैम के रिजर्वायर के पास। When is the International Day to End Impunity for Crimes Against Journalists observed? पत्रकारों के खिलाफ अपराधों के लिए दंड मुक्ति समाप्त करने हेतु अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? सही आंसर ऑप्शन सी है नवंबर 2। देखिए हर साल 2 नवंबर को international day to end impunity for crimes against journalist ये मनाया जाता है। और आपको बता दें इसके पीछे का कारण क्या है कि 2 नवंबर को ही साल 2013 में दो फ्रेंच जर्नलिस्ट को एसेसिनेट कर दिया गया था, इनकी हत्या कर दी गई थी माली में। तो उसी को कमेमोरेट करने के लिए डे मनाया जाता है। और इस बार ये डे फोकस कर रहा है violence against journalist, the integrity of elections and the role of public leadership. Who has been appointed as president of Editors Guild of India? Editors Guild of India के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए है अनंत नाथ। आपको जाना चाहिए अनंत नाथ जो कि द कारवां के एडिटर हैं, इन्हें एडिटर्स गिल्ड ऑफ इंडिया का प्रेसिडेंट इलेक्ट किया गया है। इस पद पर ये सीमा मुस्तफ़ा को सक्सीड कर रहे हैं। साथ ही एडिटर्स गिल्ड ने रुबेन बनर्जी को जनरल सेक्रेटरी और के वी प्रसाद को ट्रेजरर नियुक्त किया है। आपको जाना चाहिए एडिटर्स गिल्ड ऑफ इंडिया एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है जिसकी स्थापना 1978 को हुई थी। ISRO chairman Sreedhara Panicker Somnath penned autobiography in which language? ISRO अध्यक्ष श्रीधर पानिकर सोमनाथ की आत्मकथा किस भाषा में है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है मलयालम।
देखिए इसरो के चेयरमैन हैं श्रीधर पनिकर सोमनाथ। पूरा नाम लिख लीजिए, नोट कर लीजिए, पूछा जा सकता है वैसे, वरना आपको हर जगह एस सोमनाथ लिखा हुआ मिलेगा। इन्होंने एक बाय अपनी एक ऑटोबायोग्राफी लिखी है जो कि हार्ड वर्क और परसीवरेंस के बारे में बताती है, किन पर फोकस करें किसी भी तरह की डिफ़िकल्टीज आए। ऑटोबायोग्राफी मलयालम में लिखी गई है क्योंकि मलयालम बोलते हैं, मलयाली हैं ये, और इन्होंने चुना कि मैं मलयाली में अच्छे से एक्सप्रेस कर सकता हूँ अपने विचारों को, इसलिए मैं मलयालम में ही लिखूँगा। तो टाइटल है बुक का नीलाबू कुदिचा सिमंगल। यदि लूजली आप इसको ट्रांसलेट करें इंग्लिश में तो कहा जाएगा lions that drank the moonlight. तो इसे मोटिवेशन से भरी हुई ये बुक है और केरला बेस्ड लिपि पब्लिकेशन द्वारा पब्लिश की जा रही है। रिलीज़ नहीं हुई है अभी, ठीक है, पर बाकी सब लिखी जा चुकी है, रिलीज़ होगी नवंबर के महीने में, इसी महीने में। Which state celebrates Mera Houchongba festival? Mera Houchongba उत्सव कौन सा राज्य मनाता है? सही आंसर ऑप्शन ए है मणिपुर। देखिए मेरा होचुंगबा या फिर मेरा वयुंगबा या मेरा थोमोई थानबा, ये कल्चर फेस्टिवल है जो मणिपुर में मनाया जाता है हर साल इंडिजीनियस एथनिक ग्रुप्स के द्वारा, चाहे वो मैतेई पीपल हैं या नागा ट्राइब्स हों। और ये फेस्टिवल एक तरह का यूनिटी जो है दर्शाता है, जो हिल ट्राइब्स हैं और जो वैली पीपल हैं मणिपुर में। आपको पता होगा ना कि मणिपुर की लोकेशन इस तरह से बीच में वैली है और वैली को घेरे हुए पहाड़ हैं, ठीक है, तो मैतेई रहते हैं वैली में। तो मणिपुर की अगर हम बात करें, मणिपुर की कैपिटल इम्फाल है, गवर्नर अनुसुईया उइके हैं, चीफ मिनिस्टर एन बीरेन सिंह हैं। अच्छा याद रखिए अभी मणिपुर में आपने देखा कितनी हिंसा हुई, तो इसके जो बॉर्डर करते हैं स्टेट्स वो याद रखिएगा, नागालैंड, मिजोरम और असम इसको टच करते हैं इसका बॉर्डर। और इंपॉर्टेंट फेस्टिवल्स अगर हम देखें मणिपुर के, तो संगाई बहुत महत्वपूर्ण फेस्टिवल है यहाँ का, कूट, याओसांग भी महत्वपूर्ण है, चेराओबा ये कई बार एसएससी पूछ चुका है, और गान नगाई, ये फेस्टिवल से नोट कर लीजिएगा। Which pair won 2023 Brest Challenger doubles tennis title? किस जोड़ी ने 2023 ब्रेस्ट चैलेंजर युगल टेनिस खिताब जीता? सही आंसर ऑप्शन बी है Yuki Bhambri and Julian Cash. देखिए Indian professional tennis player Yuki Bhambri और इनके साथ ही ब्रिटेन के जूलियन कैश, इन्होंने ब्रिटेन के रॉबर्ट गैलोवे एंड फ्रांस के एल्बेनो ओलिवेटी, इन दोनों की जोड़ी को डबल्स फाइनल में हरा दिया है और चैलेंजर टेनिस टूर्नामेंट जीत लिया है ब्रेस्ट फ्रांस में। आपको बता दें Spanish tennis player Pedro Martinez, इन्होंने सिंगल्स टाइटल जीता है इस टूर्नामेंट में। तो ये मेंस का ही टाइटल रहा, सिंगल और डबल। और ये जो 2023 बेस्ट चैलेंजर था ये एट्थ एडिशन था इस टूर्नामेंट का।
The Directorate of Enforcement यानी कि ED has roped in experts from the ISRO and the IIT Kanpur to probe illegal sand mining in which state? प्रवर्तन निदेशालय ईडी ने किस राज्य में अवैध रेत या बालू खनन की जांच के लिए इसरो और आईआईटी कानपुर के विशेषज्ञों को शामिल किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है तमिलनाडु। आपको जानना चाहिए डायरेक्टरेट ऑफ इन्फोर्समेंट यानी कि ईडी, इसने Indian Space Research Organisation ISRO and Indian Institute of Technology Kanpur IIT Kanpur से एक्सपर्ट्स को जो है चुना है, जो कि इसकी मदद करेंगे ईडी की, जो तमिलनाडु में एक्सेसिव और इलीगल जो सैंड माइनिंग हो रही है उसकी इन्वेस्टिगेशन में। ISRO is in the process of providing satellite images of the sites, जो यहाँ पर इलीगल जहाँ पर माइनिंग हो रही है उस साइट्स के जो है सैटेलाइट इमेज प्रोवाइड कराएगी इसरो, और इन इमेजेस को एक्सेस किया जाएगा आईआईटी कानपुर के एक्सपर्ट्स के द्वारा। With reference to the Interconnected Disaster Risk Report 2023, consider the following statements. Interconnected आपदा जोखिम रिपोर्ट 2023 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला कथन है India is the world's largest user of ground water exceeding the use of the United States and China combined. Majority of the wells in Punjab are considered over exploited. Which of the statement और statements given above is are correct? तो सही आंसर ऑप्शन सी है, बोथ वन एंड टू दोनों ही सही हैं। आपको जानना चाहिए कि United Nations University Institute for Environment and Human Security UNUEHS, इन्होंने एक रिपोर्ट जारी की है और इसमें बताया कि भारत जो है ground water depletion tipping point पर पहुंच चुका है। रिपोर्ट का नाम है इंटरकनेक्टेड डिजास्टर रिस्क रिपोर्ट 2023। अब जैसे आपके बैंक एग्जाम हो गया, एसएससी के एग्जाम हो गए, इनके लिए आपके लिए केवल ये जानना जरूरी है कि रिपोर्ट किसने लिखी है। बाकी जो वैसे आते हैं जैसे यूपीसीएस हो गया या फिर आपका आईएएस एग्जाम हो गया, तो उसमें मल्टी स्टेटमेंट क्वेश्चन बन जाते हैं, जैसे ये बनाया गया है। तो इस रिपोर्ट का नाम है इंटरकनेक्टेड डिजास्टर रिस्क रिपोर्ट 2023। इसमें छः इन्वायरमेंटल टिपिंग पॉइंट्स बताए गए हैं। एक तो accelerating extinctions, ground water depletion, mountain glacier melting, space debris, unbearable heat and uninsurable future. इसमें बताया कि वर्ल्ड के जो 31 मेजर एक्वीफर्स हैं उनमें से 27 जो है काफ़ी तेज़ी से डिप्लीट हो रहे हैं, खाली हो रहे हैं और जो है वो रिप्लेनिश्ड भी हो सकते हैं। मतलब रिप्लेनिश्ड बहुत मुश्किल से हो रहे हैं, कम स्पीड से हो रहे हैं और डिप्लीटिंग ज़्यादा। रिप्लेनिश मतलब पुनः किसी चीज़ को भरना, एक बार ख़त्म हो जाए फिर से दोबारा भरना, तो वो गति धीरे है और डिप्लीट यानी कि खर्च होने की गति काफ़ी ज़्यादा है। इस रिपोर्ट के अनुसार 78% of wells in Punjab are considered over exploited and the north western region as a whole is predicted to experience critically low ground water availability by 2025. Ground water is an essential fresh water resource stored in underground reservoir called aquifers. India is the world's largest user of ground water. ये महत्वपूर्ण है आपके लिए, वर्ल्ड का लार्जेस्ट यूजर है भारत ग्राउंड वाटर में, ठीक है। यूनाइटेड स्टेट्स और चाइना को भी पीछे छोड़ता है।
What was the percentage reduction in the number of active workers under MNREGA from April to September 2023? अप्रैल से सितंबर 2023 तक मनरेगा के तहत सक्रिय श्रमिकों की संख्या में कितने प्रतिशत की कमी हुई? सही आंसर ऑप्शन सी है 7.5%। आपको जाना चाहिए Mahatma Gandhi national rural employment guarantee scheme यानी कि मनरेगा की बात हो रही है। इसके तहत जो वर्कफोर्स है उसमें कॉन्ट्रैक्शन देखने के लिए मिला है, ऐसा बताया है लिबटेक इंडिया के द्वारा जो डेटा प्रोवाइड कराया गया है उसमें। इसमें बताया गया कि अप्रैल से सितंबर 2023 में 7.5% रिडक्शन देखा गया है एक्टिव वर्कर्स की संख्या में। जहां प्रीवियस फिस्कल ईयर में 15.49 करोड़ थे, वहीं इस फिस्कल में अब 14.33 करोड़ रहे हैं। While the MNREGA workers is shrinking, there is an increase demand for work under the scheme. Worker भले ही घट रहे हैं लेकिन जो डिमांड है वर्कर्स की वो बढ़ रही है। इस रिपोर्ट में बताया गया है कि 9% इंक्रीज देखने के लिए मिला है डिमांड में अगर हम लास्ट फाइनेंशियल ईयर से कंपेयर करें। और जो वर्कर्स का पार्टिसिपेशन जो सबसे ज़्यादा घटा है वो वेस्ट बंगाल में देखा गया है, क्योंकि यहाँ पर इस स्कीम को जो है सस्पेंड कर दिया गया है यूनियन गवर्नमेंट द्वारा, क्योंकि लार्ज स्केल करप्शन यहाँ पर हुआ है, ऐसा गवर्नमेंट का मानना है। Who has been conferred 2023 Global Leadership Award for Philanthropy from USISPF? USISPF की ओर से परोपकार के लिए 2023 ग्लोबल लीडरशिप अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? सही आंसर ऑप्शन बी है नीता अंबानी। देखिए US India strategic partnership forum ने नीता अंबानी जो कि founder and chairperson Reliance foundation की, इन्हें 2023 global leadership award for philanthropy and corporate social responsibility से सम्मानित किया है। USISPF Chairman John Chambers and the Board of Directors presented the award. Which country will help fund India's hunger project and help strengthen women leaders to protect the environment and promote food security in Uttarakhand? कौन सा देश भारत के हंगर प्रोजेक्ट को वित्त पोषित वित्त पोषित करने और उत्तराखंड में पर्यावरण की रक्षा और खाद्य सुरक्षा को बढ़ावा देने में मदद करेगा? सही आंसर ऑप्शन ए है नॉर्वे। देखिए नॉर्वे इंडिया का जो हंगर प्रोजेक्ट है उसको फंडिंग प्रोवाइड करेगा और जो वीमेन लीडर्स हैं उनको स्ट्रेंथन करेगा to protect the environment and promote food security in Uttarakhand. इस प्रोजेक्ट की ड्यूरेशन तीन साल की है, यानी कि दिसंबर 2026 तक। बजट है 44.7 मिलियन रुपीस का। The Hunger Project organizes capacity building training for elected women representatives and federations, focusing on strengthening one panchayats, which in turn will ensure food security and livelihood opportunities for marginalized households. Fincare Small Finance Bank is set to merge with which bank from February 1st, 2024? Fincare Small Finance Bank का 1 फरवरी 2024 से किस बैंक में विलय होगा? सही आंसर ऑप्शन सी है AU स्मॉल फाइनेंस बैंक। आपको जाना चाहिए फिनकेयर स्मॉल फाइनेंस बैंक 1 फरवरी 2024 से AU स्मॉल फाइनेंस बैंक में मर्ज हो जाएगा। इस मर्जर के बाद जो एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स हैं फिनकेयर स्मॉल फाइनेंस बैंक के, वो लगभग 9.9% ओनरशिप प्राप्त करेंगे AU स्मॉल फाइनेंस बैंक में।
जो भी एम्प्लॉयज़ हैं फिनकेयर स्मॉल फाइनेंस बैंक के वो A U small finance bank में जो इंक्लूड हो जाएंगे। आपको जानना चाहिए A U small finance bank ने हाल ही में अपना पहला ग्रीन फिक्स्ड डिपॉजिट लॉन्च किया है जिसका नाम है planet first A U green fixed deposit. बात करते हैं अगर हम A U small finance bank की हेडक्वार्टर्स जयपुर राजस्थान में है। टैगलाइन है चलो आगे बढ़ें। M D and C O Sanjay Agarwal हैं। South Asia's first aircraft recovery training school opened at which airport? दक्षिण एशिया का पहला एयरक्राफ्ट रिकवरी ट्रेनिंग स्कूल किस हवाई अड्डे पर खोला गया है? सही आंसर ऑप्शन डी है बेंगलुरु एयरपोर्ट। देखिए बेंगलुरु इंटरनेशनल एयरपोर्ट लिमिटेड ने साउथ एशिया का first aircraft recovery training school Kempegowda international airport Bengaluru के प्रेमाइसेस में ओपन किया है। The newly set up institution will provide specialized aircraft recovery hands on training equipped with state of the art disabled aircraft recovery equipment through a strategic partnership with Kunz GmbH Aircraft Equipment, Germany. Which state cabinet approved Dear Daughter scheme for welfare of girl child? किस राज्य मंत्रिमंडल ने बालिकाओं के कल्याण के लिए लेख लाडकी योजना को मंजूरी दी? सही आंसर ऑप्शन सी है महाराष्ट्र। देखिए महाराष्ट्र स्टेट कैबिनेट ने लेख लड़की, लेख लड़की है ये, लाड़की नहीं लड़की, माफ़ कीजिएगा। देखिए इस, महाराष्ट्र स्टेट कैबिनेट ने लेख लड़की योजना यानी कि डियर डॉटर स्कीम को अप्रूव कर दिया है उन सभी फैमिलीज़ के लिए जिनकी एनुअल इनकम एक लाख रुपए तक की है। तो इसके अनुसार जो फैमिली के पास येलो या सेफ्रन राशन कार्ड है वो पाँच हज़ार रुपये प्राप्त करेंगे after a birth of girl child. छः हज़ार रुपये प्राप्त करेंगे जब वो फर्स्ट स्टैंडर्ड में एनरोल कर दिया जाए उस बालिका को। सात हज़ार रुपये तब प्राप्त करेंगे जब सिक्स स्टैंडर्ड में आए। आठ हज़ार रुपये तब प्राप्त करेंगे जब इलेवंथ स्टैंडर्ड में आए और पचहत्तर हज़ार रुपये जब वो अट्ठारह साल की एज पूरी हो जाए। महाराष्ट्र की बात करते हैं, कैपिटल मुंबई है, चीफ मिनिस्टर एकनाथ शिंदे हैं, गवर्नर रमेश बैस हैं। Which state government has announced Samadhan scheme for settlement of pending tax dues? किस राज्य सरकार ने लंबित कर बकाया के निपटान के लिए समाधान योजना की घोषणा की है? सही आंसर ऑप्शन सी है तमिलनाडु। देखिए तमिलनाडु गवर्नमेंट ने एक समाधान स्कीम अनाउंस की है with waivers and concessions to pave the way for the settlement of pending tax dues of about पच्चीस हज़ार करोड़ रुपए, पच्चीस हज़ार करोड़ रुपए तक के जो टैक्स पेंडिंग है उनके सेटलमेंट के लिए ये जो है समाधान स्कीम लॉन्च की गई है। The new scheme offers a complete waiver of tax arrears, interest and penalty if the total tax arrears for the assessment year is below पचास हज़ार रुपये। तमिलनाडु की बात करते हैं, कैपिटल चेन्नई है, चीफ मिनिस्टर एम के स्टालिन है, गवर्नर आर एन रवि है।
Who launched Mera Yuva Bharat My Bharat platform on the National Unity Day? राष्ट्रीय एकता दिवस पर मेरा युवा भारत माई भारत मंच किसने लॉन्च किया? सही आंसर ऑप्शन ए है नरेंद्र मोदी। देखिए, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने मेरा युवा भारत माई भारत प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है 31 अक्टूबर को, यानी कि नेशनल यूनिटी डे के मौके पर। कहाँ? कर्तव्य पथ पर। आपको जाना चाहिए 11 अक्टूबर 2023 को यूनियन कैबिनेट ने अपना अप्रूवल दिया था कि एक ऑटोनोमस बॉडी बनाई जाएगी, मेरा युवा भारत माई भारत उसका नाम होगा। जो मेरा युवा भारत है, ये जो नेशनल यूथ पॉलिसी में जो यूथ को डेफिना-, डिफाइन किया गया है 15 से 29 साल, उस एज ग्रुप को बेनिफिट देने वाला है। हालांकि इस योजना के लिए इसमें जो बेनिफिशरीज होंगे वो 10 से 19 साल तक के होंगे। मेरा युवा भारत एक फिजिटल प्लेटफॉर्म है, यानी कि फिजिकल प्लस डिजिटल, जैसे फिजिकल एक्टिविटी भी है और डिजिटली कनेक्ट होने की अपॉर्चुनिटीज़ भी हैं। इसके अगर हम ऑब्जेक्टिव्स देखें तो leadership development in the youth, act as a one stop shop for young people and ministers ministries, create a centralised youth database, enhanced efficiency through convergence of existing para-, uh, programs, investing in youth to make them social innovators. Previous assignment questions के आंसर देखेंगे। Marok Tunnel is in which state or UT? Jammu and Kashmir. In the field of finance, what is the full form of SIP, Systematic Investment Plan? Which country will build world's most powerful laser called Vulcan 2020? England. Which nation recently handed down the death penalty to 8 former Indian Navy personnel? Qatar. Which payment company has become the official sponsor for the ongoing 37th edition of the National Games being held in Goa? Paytm. Which Hyderabad-based space startup introduced Vikram 1, a multi-stage launch vehicle designed for the space launch in early 2024? Answer is Skyroot Aerospace. और आपने से कई स्टूडेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर किया है। इसी तरह से आप पार्टिसिपेट करते रहिए। चलिए आज के असाइनमेंट क्वेश्चन देखेंगे। Who has been appointed Slovakia's prime minister for the fourth time? What is the theme of fifth cohort under RBI's regulatory sandbox? Which organization launched Specs 2030 initiative to ensure quality eye care? India and which country concluded the 11th round of Corps Commander talks in Chushul, Ladakh? Which battalion of the Naga Regiment got the President's Color Award from Army Chief General Manoj Pande? The Government of India, along with the Indian Drugs Manufacturer Association, celebrated the first ever National Current Good Manufacturing Practice Day on which day? तो इन छह क्वेश्चंस के आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देने हैं। यदि आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो अभी आप हमें कमेंट बॉक्स में अवश्य से बताइएगा। ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में पार्टिसिपेट करने की कोशिश कीजिए। साथ ही Current Affairs Funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों, हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, सो आप जरूर देखें। अपने दोस्तों के साथ, फेलो स्टूडेंट के साथ हमारे Current Affairs को आप शेयर जरूर करें। आज का ये सेशन आपको कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा। Thank you guys.